तो आज सभी लोगों को करेंट अफेर की क्लास में काफी बेट करना पड़ा कुछ टेक्निकल इसूस थे जिसके कारण आप लोगों को थोड़ा सा इत्यार करना पड़ा पहले से क्लास लगी नहीं थी तो जल्दी यल्दी जॉइन कीजिए जल्दी यल्दी और सभी साथी आए उनके लिए बस दस सकंड पंदरा सेकंड का और इंतजार मुदित अंजुम निशा एंड रुपाली पाल प्रियांसु भारतिये बिजय स्रीजी भाब्या अजय प्रताब सिंग संदीव कुमार सौमित रियादो न्यू बेरी गुडिवनिंग वेलकम सभी लोग लग ल यहां रखना ही होगा जो ही स्रीवास्त्रजी बेरी गुडिवनिंग जोया और संजु निशाथ सभी लोगों को जल्दी आए और हमारे टेकनिकल टीम का एक मेंबर को क्लास ही नहीं लगा के गया और अच्छा मंधन मनाने चला गया गाओं तो उसने थोड़ा था मुझे द राहुल गांधी लवर्स भी आ गये हैं गुडिवनिंग्स स्वेता गुप्ता थाइपी चलिए अब हम लोग क्लास इस्टार करते हैं जो लोग नए हैं सिंप्ली फाइव प्रजाती का नाम किस अभिनेता के नाम पर रखा गया है जैकी चेन, अर्नाल्ड, सावेर इंसारनेगर, साम क्रूज एंड हरिसन फोर्ड एक पेरू में पेरू जो है आप लोग जानते हैं देश है वहाँ पर एक जो है साप के एक प्रजाती खोजी गई है जिसका नाम किसी अभिनेता के उपर रखा गया है ठिक हैं और जो है वो अभिनेता का नाम आप लोगों को बताना है कि किसके नाम पर रखा गया है कौन है वो इन चारों में से एक हैं जल्दी आप लोग बताएंगे जहिंद सवरफ सिंग जी थोड़ा सा इंब्रेसिंग हो जाता है जितें ज्यादो जी चब टाइम से क्लास नहीं स्टार्ट होती हो मैं खड़ा हूं यहां कब से आके आफिस से लेकिन चीज़े हो नहीं पाई टेक्निकल वज़े से तो दिक्कत तो होती है थोड़ी से अरुन कुमार सिंग नदीम आह इसको इंफर्म किया था बट टेक्निकल वंदा नहीं कर गया अधित बर्मा जी बहुत-बहुत आशिरवाद आप चरण असपर लिख रहे हैं आप नमस्का लिखा किजिए सिंपल गुडिवनिंग ठीक हैं चलिए हरीशन फोड एंसर स्टार्ट प्राम आल आफ यू यू आ यह जो है उसके जो अविनेता है हरीशन फोड इनको स्युक्स में इनको इन नाम पर पर इसका नाम रखा गया है क्योंकि इस फील में इन्होंने काम किया है किसके conservation आप इस प्रसीज के छेत्र में इन्होंने काम किया है तो इसलिए रखा गया है इनके नाम पर Harrison Ford is an actor on which name a new species of snakes has been named and that species has been found in Peru आपको टेलिग्राम पर देंगे बिल्कुल महें सिंग चलिए रंजना दूबेजी आ गई है अब इसमें और जाता नहीं जाएंगे और एक बात और कि यूटूब पर ही हिंदी की क्लास होगी आज राइटिंग हिंदी की यूटूब पर होगी आप सभी लोग नौ बजे जुड़िएगा जो संभव हो जिन से संभव जो चाहते हों जुड़ जाईएगा अगें नंबर टू कुश्चन महाराश चीप मिनिस्टर इसको दिया है आप लोग में से सभी लोग यह बताएंगे फिर आगे चलेंगे उद्द्योग रतनेवार्ट बिरिताव पाद्याजी नमस्कार चलिए बिल्कुल सौमित्र एंड एबरीबड़ी अरू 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 एबरीबड़ी एस गिवन राइट आंसर रतन टाटा जी क लिटा दिया जयाद करिएगा कई बारिजी घुस्कान अátे इकजाम में और हम लोग गलतियां कर बैठते हैं वहां ऐसा लगता यह तो नहीं हो सकते इनको oxygen powered rocket भारत का पहला किरोसीन आक्सीजन संचालित राकेट परछेपित करेगा कौन विल लांच दर किरोसीन आक्सीजन प्रोफेल्ड राकेट कौन सी कंपनी है वो पिक्षेल्स अगनी कुल कॉस्मास स्काई रूट अरो स्पेस एंड धुरूब स्पेस किरोसीन आक्सीजन पावर्ड राकेट आप लोग बताएंगे किरोसीन को लेकर क्या घबड़ानी जीरूद नहीं किरोसीन जो होता है ना एर टर्वाइन फ्यूल जैसे एरक्राफ्ट हो करा में हम भी भरा करते बहुत तेल भरे हैं नव साल तेल वरा एरक्राफ्ट में तो जब जहाँ इतना बढ़िया जेट विमान में दोड़ रहा है तो यहां भी दोड़ेगा कहां पर राकेट में भी जाएगा तो किरोसिंग का मतलब आप बहुत यह नहीं सुझे गाव में किरोसिंग के इस्तेमाल को लाल्टेन और लैम्प जलाने में होता है ऐसा नहीं है ठीक है तो कौन सी कंपनी है आप लोग बताएं थर्ड का सी कोई बी बता रहा है देखते हैं कौन कौन हमारे साथी सर्टा पहेंद सिंग सी बता रहा हैं स्काई रूट एन जितेंद यारो स्काई रूट जोती जी स्काई रूट बता रही हैं अंजुम निसा भी स्काई रूट बता रही हैं और प्रभाकर तिवारी जी कास्मोस बता रहा हैं अग्निकुल जुही जी अग्निकुल बता रही हैं और मन्जु सिंग सभी लोग जो अगनी कुल बता रहे हैं वो राइट आंसर कर रहे हैं अगनी कुल कास्मॉस इस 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 दे कंपनी विस गोई तो लांच के रोशीन और ऑक्सीजन प्रोपेल रोकेट बेरी सून बहुत जल्दी ओके लेट उस्मोव तो नेक्ट कुस्चन फूर् 1323 देखेब फीफा का महिला 20 कप यहां पे हुआ इसमें दो जगों पे हो सी यानि यांगि कि कोहोश थे कौन-कौन एक आस्ट्रेलिआ हैं नुजीलेंड और तो महिलाओं का एंड नुजीलेंड यहां पर अभी chiarम ऑल में वहां है इसी मुंथ हुआ है अगस्त्त में ही तो B लिख रहे हैं कि तीसरी position कौन लिख रहे हैं B अच्छा आगले वारे का करिए आप लोग जोती कुमारी जी 4th का A कर रही है आस्ट्रेलिया बिलकुल सही लिखा आपने पहली position कि बिलकुल आस्ट्रेलिया सही लिखा है आपने तो देखिए इसमें क्या थी position आश्ट्रेलिया न्यूजी लेने ये फुटबाल प्रत्युकता हुई जिसमें इंपहली बार champion बना कौन champion बना? इस्पेंग बना champion इसने किसको हराया? इंग्लैंड को इसको और आया था इंग्लेंड को और फिर आस्ट्रेलिया तो आस्ट्रेलिया ने तीसरी पोजिशन पर आप की है ये राइट आंसर है आपका जो है महिला बिस्ट कब जो फीफा हुआ आस्ट्रेलिया निजूलेंड में उसमें जो है Spain number one पर रही है, यह one पर रही है, यह two पर रही है, और यह third position पर रही है आस्ट्रेलिया, तो इस question का answer आस्ट्रेलिया होगा, तो कि third position की बात यहां कहीं जा रही है, ठीक है? स्वीडन, स्वीडन नहीं भाई, स्वीडन नहीं, स्वीडन नहीं, अच्छा स्वीडन देख लेते हैं, confirm कर लेते हैं, third place, first place तो इस्पेन का है, second इसका है, third place देख लीजेगा एक बार, मैं फर्स्ट प्लेस बता देरा हूँ सेकुड अस्यली शुषे उस्ट को मिला है इस्पेन जो है पहली पोजीशन पर इंगलान इसकेंड थाड देख लिजएगा कि तीसरी पोजीशन पूछ रहे हैं थाड प्लेश किसको मिला है तीसरा स्थान यह थोड़ा सा आप लोग देख लिजएगा ठीक है स्वेटा गुपता जी स्वेडन करें, may be the right answer, and I think यहां पर, स्वेडन को, yes you are right, स्वेडन इसका answer है, third place जो है, यहां पर स्वेडन है, स्वेडन को ही third है, ठीक है, पहला Spain, दूसरा England, और स्वेडन third, यह third place जो है स्वेडन, स्वेडन is the right answer, आप लोगों ने correct कर दिया, बहुत बढ़िया, very good, and स्वेडन गुपता जी, thanks, thanks a lot, आपने इसको correct करा दिया, बहुत बढ़िया, बिल्कु सही है, कोई दिकत नहीं है, Sweden is the right answer, बहुत बढ़िया, आपने सही करा दिया था answer, तो Sweden is the right answer, बहुत अच्छा, इसका सभी लोग स्वेडन आंसर करेंगे, Spain पहला, England second, and third is the Sweden, ठीक है, बहुत बढ़िया, रंजना दुबेजी सही कर दिया है, यह Sweden right answer है, चलिए, fifth, which of the following person becomes first wrestler to win back-to-back under 20 title, अंडर 20 championship, अंडर 20 बिस्ट खिताब जीतने वाली पहली पहलवान कौन बन गई है, प्रिया मलिक, अंतिम पंगल, एन सविता, एन गीता फोकाड, लगातार इस सब्दुक पर गौर कीजिएगा, क्योंकि प्रिया मलिक भी जीती है गोल्ड, प्रिया मलिक भी इसी प्रत्यविता में गोल्ड जीती है, यहां पर यह ध्यान रखिएगा, कि पांचोय में अंतिम पंगल हैं, यह अलग-अलग बर्ग में जीते हैं न, यह जो है प्रिया मलिक साथ जीती है 76 में और यह 53 स्टाइज से किलोग्राम परण में ऐसे जीती है ठीक है तो इसको थोड़ा सा देख लीजेगा तो इसमें और एक बात खास बात यह है कि लगातार पिछली बार भी जीती थी बुल्गारिया में हुँता पिछली बार भी जीती थी कंजीक्वीट्व सेकेंड यानी लगातार दूसरी बार तो आं प्रिया मलिग में गोल जीता है लेकिन आंतिम पंगाल ने लगातार जीता है WA रहा रागणी वाजय सौमित एबरीबड़ी जोती जी बिलकुल कमल मिस्रा आगए आप थोड़ा सा जो है क्लास डिस्टर्ब हुई थी इस वज़े से साथ आप लोग जो है डिस्टर्ब हुए होंगे संदीव कुमार बेरी गुर एक चीज आप सभी लोग जानते हैं कि कल की क्लास सभी लोगों के लिए ओपन थी जो हिंदी राइटिंग की थी जिसमें आप सब लोगों के लिखे हुए लेटर दिखाए गए थे तो आप लोग लिखते पढ़ते रहिएगा अगर मेंस पे जादा फोकस नहीं करना तो भी को अधीरस गौतम हाँ ठीक है ठीक है चलिए आगे बढ़ते हैं वो हैस बीन अपॉइंटेटर आप एंड सीओ आप साउथ इंडियन बैंक साउथ इंडियन बैंक के एमडी और सीओ कौन बने हैं एमडी और सीओ किसे निउट किया गया है आरके बंसल प्यार से साद्री एनस स्था नाज़ेples आजले साउठर करेंगे जितनी जल्दी होटाइशन का अंसर चलिए ba वज़े से हिंदी के क्लास है कुछ डिसकस जरूर करेंगे आज आप लोगों के साथ परिपत्र के बारे में डिसकस करेंगे ताइम रहेगा तो अनुसमारक के बारे में करेंगे हाँ ठीक है अन्जुनिसाज कोई दिक्कत नहीं जो लोग only pre कर रहे हैं कोई टेंसन नहीं कोई बात नहीं गेस्ट आ जाते हैं राजनी जी अब और करना ही पड़ता है फिर आप लोगों को तो बिना काम की फुर्सत नहीं मिलती इस्पेसली वार्द गल्स एं लेडिज और य कि सभी लोग सिंखक अभी भेन सर कर दिया है रही ना दूबई जिने अन सभी लोग ने कर दिया है जो ती कुमारी से लेकर तुसार सब लोगोंने बड़या अंसर किया एंड जुही जी जोटी कुमारी जोटी दुबई सब लोगों ने आंसर किया प्रसे साद्री यह बहुत अच्छा कुश्चन नहीं है यह बैंकिंग के लाइन के कुश्चन इस तरह से आते थे फिर भी जान लेने में कोई गुराई नहीं है सब्सक्राइब के लिए कितने सुभंकर का नावरं किया गया एक दो तीन चार जड़ा देख लीजिए फिर बताइए हमें ऐसे भी कुश्चन पीसियर लोग से वायों कई बार पूछ लेता है जहां पर यह दिक्कत आती है तो प्लीज एक यह कीप इन माइंड वायनी मस्कट्स है बीन विल्ट फार्दा वन दे इंटरनेशनल क्रिकेट वर्ड कप गई तो बीहल इंडिया इन इस यह वंदी एंडिया इन अक्टूबर 2023 नहीं नहीं बैंक स्के कोई हेडकोर्टर याद करने के जरुद नहीं इस इकजाम के लिए मिस्टर आधिजबर्मा कोई बात नहीं जो ही जी आप जब मर्जी लिखेगा हम आपका चेक करेंगे आप सभी लोगों काम चेक करते हैं एक एक कुष्चन और एक-एक में ना चेक करें सबका चेक करेंग अभी परिसान होने ज़रुत नहीं है असानी से करिए भक्ति भारत गुड इवनिंग बेरी गुड इवनिंग चलिए दो बिलकुल रंजना जी एं धीरस गौतम आदित सब लोगोंने कह दिया है महेश कुमार और टू इन वन लिख रहे हैं बहुत बढ़िया लिखा आपने बिलकुल सही बात है दो का किया है दो इसलिए किया है द क्यों कि अंडर नाइटीम जो वर्टक जीत कि आई उ में यह दोनों टीम में इन दोनों टीमों का जो क्या बोलते हैं कप्तान की नहीं को सो करने के लिए यहां पर जो उसका मेल वाला या यानि जो अंडर नाइंटीम का एक इन इनका हो और यह जो गल्स का है यह लड़कियों का तो इनी दोनों को ले करके दो जो है इन्हों ने ऐसे अधे बना दिये हैं टीक है दो लोगों का सबंकर इस तरह बना दिया गया है ठीक है यह लड़की हो गई है ठीक है तो यह दो सबंकर इसे बना दिये गए है ठीक है ओके लिए अगे बढ़ते हुए दो है यह यहां पर लिखा है ना यह यह दो है और सफाली वर्मा इन दोनों की वज़े से यह देखिए यहां पर बनाया गया है यह यहां पर अंडेस्टू अरे यहां वर्म बैंगल सिटी फिरोजाबाद दियान सतिस्ट इस आ वस देर इन 2000 2008-2014 I was in Agra and Mathura and I was regularly visiting your Bengal City फिरोजाबाद फिरोजाबाद 2008 से लेकर के 2014 तक मैं रेगलर विजिट कर रहा था रेगलर दिव्यान सतिस्ट जी और वहां से बहुत सारे बैंगल्स भी लाए थे थेंक यू थेंक यू थेंक यू बरी से था थीक है ओके ओके बात चली वू वांद फीफा ओमेंस वर्ड कप 2023 फाइनल इसने फाइनल जीता है वही कुष्चन है जो भी आया था बस तेंग मैं जो है केवल गुजरात में नहीं रहा हूँ और इदर जम्मू कस्मीरिये नार्थ में हिमाचल उस साइड ने गया हूँ अब वाकि जो है पंजाब से लेकर के और कन्या कमारी रामे इस्वरम हर अंडमाद मिकबार लक्ष दिवब तक हर सहर में लगभग एक बार टश तो किया हूँ लगभग हर बड़े सहर ने और लगभग जए दो चार राते तो हर सहर में विताई हैं रहा हूं जरूर एन आगरा फिरोजाबाद मतुरा अलीगड़ आत्रस कास गंज एटा वाज मैं रेगुलर बिस्टिंग प्लेस मैं रेगुलर विजिट कर रहा था जब मैं लाइसी में था इंसरेंस फिल में जब था तो एरफोर्स में था आगरा में चलते हैं इसमें इस पर राइट आंसर इस मिनिस्ट्री लाइंच एक कंपेंट इंडिया आइज प्रीमियर बेडिंग डेस्टिनेशन ग्लोबली देखिए अग साधियों का भी डेस्टिनेशन भारत बनने जा रहा है मतलब यह दिखा मतलब कितन इसको प्रचारिद कर रहें प्रचारिद कर रहें जिसे हमारा क्या बढ़ है परेटन बढ़े ब्यान सतीज जी बेरी गूर्ड वेलकम आईए आप नहीं जुही जी बरेली नहीं रहा हूं बट बरेली होकर और सहारनपूर एंड अंबाला रेगलर चंडिगर जाता था बट तो साधियों के डेस्टिनेशन के रूप में भारत को प्रमूद विवा अस्थल के रूप में परदस्तित करने के लिए अभयान सुरू किया है भारत सरकार ने अभयान का नाम तो देखिए कितना बढ़िया नाम है इसका नाम क्या है इंडिया says I do इंडिया ने कहा मैं करता हूं मैं करती हूं ठीक है तो यानि साधियों के डेस्टिनेशन के रूप में यानि एक आयोजन साधियों के बहतर और आकरसक ढंग से और रीत रिवाज से करने के लिए एक परचारित किया जा रहा है मिनिश्ट्री आप तूरिजम यह प्रमोट कर रहा है जिससे की परेटन के दूम हमें आता है चाहिए वो हस्पृटलिटी के फिल में हो या क्राफंड हैंडी कर्फ्री में हो या आपका एवी एसन सेक्टर में हो तो हर स्थे प्टर होता है yes Mr. Priyansu Bharti I was there in Paryagraj also Paryagraj में भी था मैं and I was a student of Even Christian College I don't remember the year now मैं Paryagraj में रहा हूँ Even Christian College का student for the 4 months only 4 months only ECC Lahabad Paryagraj what Ricard did Shri Nagar Tulip Garden Set in the World Book of Ricards चलिए World Book of Ricards में Shri Nagar के Tulip Garden में कौन से Ricard बनाया Tulip किस्मों का सबसे बड़ा संग्र है एक ही दिन में सरवाधी का अगंतुख Asia का सबसे उचा Tulip and सबसे लंबे समय तक निरंतर लिखने की अवधी खिलने की अवधी Tulip Garden को मिला है World Book of Ricards इसमें यही पूछ लिया जाएगा Hardly World Book of Ricards में कौन से गार्डन दुनिया भर के गार्डन दे दिया जाएंगे Tulip Garden का भी नाम कौन सा वाला रिकार्ड दिया गया यह जल्दी से पूछने की उमीद नहीं है नहीं नहीं बदायू में नहीं बदायू में नहीं प्रिती जी बदायू में नहीं रंजना अधू बेशी चलिए गोंती नगर पत्रकारपुरम बहीत रहता था दीरज गौतम दीरज गौतम जी पत्रकारपुरम चौराय पहीत रहता था गौंती नगर में आप तो लखनु में कहां गुमाएंगे हम लखनु में तो है लार्जस्ट कलेक्शन आप ट्यूलिप बराइटी सेवता गौता जी कह रही है यानि किस्मों का ट्यूलिप किस्मों का सबसे बड़ा संग रहे तो अगर जो सहता गौता जी कह रहे ही तो सही ही होगा गलत हो नहीं सकता एंड एब्रीबडी इस गिविंग इंक्लूडिंग प्रियांसु भारती मोधित मिस्रा जी जोती दुबे जी गंजना दुबे जी अधिन गउता जी जोती कुमारी जी अजें कुमार जी सब ही लोगोंने अंसर कर दिया है महन संगी सबी कर दिया है तो अच्छा ही होगा अंड रुपाली पाल यस रुपाली पाल जी आप सब मत मुझे चकेरी एरफोर्स में रहा हूं बहुत लंबे समय तक 2003 में में आगन केरी कानपूर में रहा हूं है ठीक है I know everything about Kanpur okay so we have just completed all the questions and now we will start Hindi class at 9 o'clock Hindi writing practice and anybody if you want especially for APS especially for APS but RO के लिए भी आप लोग कर सकते हैं you can very well join RO student also can join but need not to write just आप सुनते रहिए उतना ही काफी है लिग देंगे तो ठीक है नहीं सोनभद्र गया हूं पिंटु जी पिंटु कनो जी आप सोनभद्र माइफेवरिट प्लेज माइफ्रेंट इस देर सब्सकार और जो है सबी लोगों से फिर मिलते हैं नव बजे की क्लास्टाइब कर देंगे लिए नवजे की क्लास्टाइब में जो लोग रहेंगे ठीक है सब लोगों से मिलते हैं आप लोगों सभी लोग बहुत बहुत धन्यवाद आप नाइस नाइस जिनर आप लोग बढ़ियां पढ़ाई किद जिये और बेरी बेरी गुड़ नाइट तो अल आफ यू थैंक यू अल आप अल आप लोगों से मिलते हैं जो लोगों से पोल्फियां रहें पहलुन